नमस्कार। बी ए पार्ट थर्ड हिंदी साहित्य पेपर फर्स्ट के विषय हिंदी साहित्य के अंतर्गत आधुनिक हिंदी कविता में छायावाद। आधुनिक हिंदी में छायावादी काव्य का बहुत अधिक महत्व है और छायावादी काल की यदि हम बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति से लेकर दूसरे विश्व युद्ध के आरंभ के बीच का ये जो कालखंड है, इसको हम छायावादी काव्य के अंतर्गत ले सकते हैं। 1918 से 1936 के बीच में लगभग 18 वर्ष का ये समय छायावादी काव्य के अंतर्गत आता है। छायावाद एक ऐसा शब्द है जो स्पष्ट परिभाषा के घेरे में तो नहीं आता, किंतु फिर भी अलग अलग साहित्यकारों ने छायावाद को परिभाषित करने की कोशिश की है। महादेवी वर्मा छायावाद के बारे में बताते हुए कहती हैं कि छायावाद ने मनुष्य के हृदय और प्रकृति के उस संबंध में प्राण डाल दिए जो प्राचीन काल से बिंब प्रतिबिंब के रूप में चला आ रहा था, जिसके कारण मनुष्य को प्रकृति अपने दुख में उदास और सुख में पुलकित जान पड़ती थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने छायावाद के बारे में लिखा है कि छायावाद का सामान्य अर्थ हुआ प्रस्तुत के स्थान पर उसकी व्यंजना करने वाली छाया के रूप में अप्रस्तुत का कथन, अर्थात जो हमारे सामने नहीं है लेकिन जिसकी हम छाया महसूस कर सकते हैं। इस शैली के भीतर किसी वस्तु या विषय का वर्णन किया जा सकता है। इस प्रकार शुक्ल जी छायावाद को रहस्यवाद तथा एक शैली मानते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी इसे परिभाषित करते हुए कहते हैं कि छायावाद एक विशाल सांस्कृतिक चेतना का परिणाम था, तथापि उसमें नवीन शिक्षा के परिणाम होने के चिन्ह स्पष्ट हैं। वह केवल पाश्चात्य प्रभाव नहीं था। कवियों की भीतरी व्याकुलता ने ही नवीन भाषा शैली में अपने को अभिव्यक्त किया था। छायावाद काव्य के पीछे जो मूल प्रेरणाएँ रही, उसके लिए हम कह सकते हैं कि छायावाद के बीज रीतिकाल के स्वच्छंदतावादी काव्य में ही देखे जा सकते हैं, जिसके संकेत बोधा, घनानंद ठाकुर और भारतेंदु में मिलते हैं। जब काव्य की भाषा खड़ी बोली हो गई, तब परंपरा से मुक्ति और स्वच्छंदता की ओर उन्मुखता। श्रीधर पाठक, जगमोहन सिंह, मैथिली शरण गुप्त, राम नरेश त्रिपाठी आदि ने काव्य में दिखाई। इनके काव्य में ये विशेषताएँ देखी जा सकती हैं।
कुछ लोग इसे कविवर रविंद्रनाथ टैगोर की प्रेरणा का भी परिणाम मानते हैं, किंतु उनका प्रभाव केवल सुमित्रानंदन पंत और निराला जी के काव्य पर ही है। दूसरी प्रेरणा के रूप में ये भी माना जाता है कि द्विवेदी युग की इतिवृत्तात्मकता, नीरसता, उपदेशात्मकता की प्रवृत्तियों में छायावाद का जन्म हुआ। पश्चिमी साहित्य के संपर्क और उसका प्रभाव भी छायावाद पर देखा जा सकता है। दिनकर जी की मान्यता है कि छायावाद की कविता उस भारतीय मनुष्य की कविता है जिसकी आत्मरक्षा की चिंता दूर हो गई है और जो स्वेच्छा से यूरोप से अब खुश है। दयानंद सरस्वती के पवित्रतावादी व सुधारवादी दृष्टिकोण तथा आंदोलन की छाया से छायावादी कवि मुक्त नहीं हो पाए थे। छायावादी कवियों ने नारी के प्रति कुंठाएँ और दमित इच्छाएँ उनके मूल में वही आर्य समाजी आंदोलन की प्रेरणा है। कुल मिलाकर ये छायावाद के पीछे मूल प्रेरणाएँ हम कह सकते हैं। अब हम छायावादी काव्य की मूल प्रवृत्तियाँ या छायावादी काव्य की जो विशेषताएँ हैं, उनकी बात करेंगे। छायावादी कविता ने चली आती हुई काव्य परंपरा में जो परिवर्तन उपस्थित किया और जिस नवीनता की प्रतिष्ठा की, वह निश्चित ही महान उपलब्धि है। सभी क्षेत्रों में ये काव्य क्रांतिकारी व गौरवपूर्ण रहा। इसकी विशेषताओं में सबसे पहले, पहली विशेषता के रूप में हम ले सकते हैं व्यक्तिकता। छायावाद के भाव सौंदर्य में जो तत्व आकर मिल गए, उनमें व्यक्तिवादिता का स्थान पहला है। इसी व्यक्तिवादिता से प्रेरित होकर करुणा, प्रेम, सुख दुख और हर्ष विषाद की अनुभूतियाँ अभिव्यक्त हुई। द्विवेदी युगीन कविता में बाह्य जगत का तथ्यात्मक वर्णन था कि मानव मन की गहन परतों में दबा पड़ा भावलोक भीतर भीतर कसमसा रहा था। छायावाद में उसे पहली बार बाहर आकर खुलकर रोने का अवसर प्राप्त हुआ। यही कारण है कि छायावाद के भावलोक में सबसे ऊँची और सुरीली तान हृदय की है। उस हृदय की जिसकी मतलब उस हृदय की जिसका, जिसके अंदर अब तक बहुत सारी गंभीर विचार या बातें, या यूँ कहें कि मानव मन में अब तक जो कुछ अटका हुआ था वह छायावाद के माध्यम से बाहर आया।
व्यक्तिवादिता का आशय कि व्यक्ति अपनी निजी भावों को छायावाद में व्यक्त कर पाया। निराला में तो व्यक्तिकता का बहुत अधिक प्रबल स्वर देखा जा सकता है। वे कहते हैं कि मैंने मैं शैली अपनाई, यानी मेरे काव्य में मैं शैली का प्रयोग करते हुए और मैंने काव्य सृजित किया। जयशंकर प्रसाद की आत्मकथा भी व्यक्तिक मनोभावों को प्रस्तुत करती है। जयशंकर प्रसाद की कामायनी तक में व्यक्तिवादी भावों की अभिव्यंजना स्पष्ट देखी जा सकती है। कामायनी में मनु में व्यक्ति का व्यक्तिकता का उग्र रूप सामने आया है। व्यक्तिक मनोभावों से पीड़ित मनु जैसे अस्मिता की खोज में रत होकर कहता है, वन गुहा कुंज मरु अंचल में हूँ, खोज रहा अपना विकास। अथवा मैं तो अबाध गति मरुत सदृश हूँ, चाह रहा अपने मन की। जयशंकर प्रसाद एक जगह पर लिखते हैं, शैल निर्झर ने बना हत भाग्य, गल नहीं सका जो कि हिमखंड, दौड़ कर मिला न जल निधि अंक, आह वैसा ही हूँ। पाषंड। निश्चय ही छायावाद का कवि बाह्य की अपेक्षा आंतरिक अनुभूतियों की अभिव्यंजना करने में लगा रहा। हम कह सकते हैं कि व्यक्तिकता व्यक्तिकता छायावाद की प्रमुख विशेषता है। अगली विशेषता के रूप में प्रकृति का चैतन्यीकरण या प्रकृति का मानवीकरण। रीतिकालीन काव्य में कामजनित प्रेम के संकीर्ण दायरे में घूमते रहने के कारण सामाजिक समस्याओं की ओर से मुंह मोड़ लिया था और छायावादियों ने प्रकृति सौंदर्य की छाया में पले और कल्पना के पंखों में छिपे रहने के कारण समाज और युग धर्म को भुला दिया। छायावाद में प्रकृति का चैतन्यकरण किया गया है। यहाँ मानव हृदय और प्रकृति के संबंध को सौंदर्य की दृष्टि से ऐसा बांध दिया है कि वह उससे चाहने पर भी छूटने का कोई मार्ग नहीं खोज सका। इनकी प्रकृति में मृदु और मोहक चित्रों की कोई कमी नहीं है। आलंबन, उद्दीपन और मानवीकरण, इन रूपों में प्रकृति का भरपूर चित्रण इन कवियों ने अपने काव्य में किया है।
जगह जगह पर अलग अलग काव्यों में घास पर बिछी हुई ओस की बूंदें, उषा की सुनहरी किरणें, घनी अमराइयों से छन छन कर आती चांदनी आदि का बहुत ही सुंदर और सरस वर्णन हम देख सकते हैं। पंत का पल्लव, प्रसाद की कामायनी, निराला का परिमल और महादेवी वर्मा की यामा प्राकृतिक सुषमा के ऐसे अक्षय भंडार हैं कि हम प्रकृति का चैतन्यीकरण या प्रकृति का मानवीकरण इसमें स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। पंत की चांदनी और निराला की जूही की कली कविताओं में भी प्रकृति के द्वारा नारी का चित्रण किया गया है। उद्दीपन रूप में जड़ प्रकृति के चेतन स्वरूप की अभिव्यक्ति में रागात्मक संवेदन पर्याप्त मात्रा में मिलता है। अतः प्रकृति कहीं दुखी, कहीं हंसती हुई और कहीं अपने ही सौंदर्य पर रीझती दीन दुनिया से अलग थलग ही अपनी मस्ती में झूमती हुई दिखाई देती है। पंत तो प्रकृति के सुकुमार कवि हैं। उनके लोकायतन महाकाव्य में जो छायावादी छायावादी पैटर्न पर ही लिखा गया है, पल्लवकालीन प्रकृति को देखा जा सकता है। पंत की चांदनी, छाया व प्रसाद के धरा व रात्रि में मानवीकरण के अनूठे उदाहरण हैं। देखिए, नीले नभ के शतदल पर बैठी वह शारद हासिनी, मृदु करतल पर शशि मुख धर, निमिष नीरव एकाकिनी। प्रसाद जी एक जगह लिखते हैं, सिंधु सेज पर धरा बधु, अब तनिक संकुचित बैठी सी, प्रलय निशा की हलचल स्मृति में मान की सी ऐठी सी। इसी क्रम में निराला भी संध्या सुंदरी का वर्णन करते हुए लिखते हैं, दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी परी सी, धीरे धीरे धीरे। इसी प्रकार आँसू में प्रसाद जी लिखते हैं, झंझा झकोर गर्जन है बिजली है नीरद माला, पाकर इस शून्य हृदय में सबने आकर डेरा डाला। अगले बिंदु के रूप में हम नारी की भावना, नारी भावना या प्रणयानुभूति ले सकते हैं।
नारी के प्रणय से संबंध अनेक मानसिक अवस्थाओं जैसे आशा, आकुलता, आवेग, तल्लीनता, निराशा, अतृप्ति, स्मृति और विषाद आदि का अभिनव चित्र छायावाद में देखने को मिलता है। प्रणय की इन्हीं स्थितियों की अभिव्यंजना के साथ साथ नारी के प्रति पूज्य, पवित्र और श्रद्धा का भाव भी इस काव्य में अभिव्यक्त किया गया है। छायावाद में प्रेम तन से मन की ओर गया है, उसमें वासना संस्कारित हो गई है, वह त्याग और पावनता का समीकृत रूप है। छायावाद में प्रेम का जो उदात्तीकरण मिलता है वह इससे पहले की कविता में कहाँ था। प्रसाद की पंक्तियां देखिए। फिर कही दोगे पहचानो तो मैं हूँ कौन बताओ तो, किंतु उन्हीं अधरों से पहले उनकी हंसी दबाओ तो। सिहर भरे निज शिथिल मृदुल अंचल को अधरों से पकड़ो, बेला बीत चली है चंचल बाहुलता ले आ जकड़ो। इसी प्रकार प्रेम का यही सूक्ष्म रूप या यही सूक्ष्म चित्रण महादेवी की इन पंक्तियों में देखिए। नयन स्वर्णमय श्रवण नयनमय, आज हो रही कैसी उलझन, रोम रोम में होता री सखी एक नया उर का सा स्पंदन। पुलकों से भरा फूल बन गए जितने प्राणों के छाले हैं। छायावादी कविता में नारी पूजा और श्रद्धा की प्रतिमा बनकर आई है। उसका स्थूल की अपेक्षा सूक्ष्म और भी सूक्ष्मतर वर्णन हुआ है। नारी ने, नारी का वर्णन प्रसाद की कामायनी में नारी तुम केवल श्रद्धा हो, वहीं पंत ने देवी, माँ, सहचरी, प्राण आदि संबोधन से उसके अंदर गहरी आस्था व्यक्त की है या गहरी श्रद्धा व्यक्त की है। इतने पर भी सच है कि वहाँ प्रिय का रूप प्रधान है, किंतु वह एक ऐसा रूप है जिसमें कामुकता की गंध नहीं है। हो भी कैसे, उसका संपर्क गंगा स्नान का और उसकी वाणी त्रिवेणी की लहरों का पावन गीत सुनवा सुनवा कर मानव जीवन को कृतार्थ करती रही है।
अगली विशेषता के रूप में स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह। जैसे हिमालय की स्थूल भव्यता, विशालता, प्राचीनता आदि को अनदेखा कर उसके अंतस की पीड़ा को पहचानना, यानी बाहर का जो स्वरूप दिखाई दे रहा है उसके अंदर क्या छिपा पड़ा है, बाहर से जो दिख रहा है वो महत्वपूर्ण नहीं, उसके अंदर क्या छिपा पड़ा उसका वर्णन छायावादी काव्य में देखा जा सकता है। अगली विशेषता के रूप में अवसाद, नैराश्य यानी निराशा और वेदना। छायावादी प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत होकर भी अवसाद, निराशा और वेदना का काव्य है। इसका अर्थ ये नहीं है कि छायावाद में यही सब कुछ है, किंतु ये उसका एक संदर्भ है जरूर। व्यक्तिकता का जो पहलू पंत प्रसाद निराला महादेवी में मिलता है वह भी इसी की एक कड़ी है। मेरी समझ में वेदना, निराशा और अवसाद की कालिमा दो कारणों से आई है। पहली, जीवनगत असफलताओं के कारण या स्थिति विशेष की तात्कालिक प्रतिक्रिया के स्वरूप। जो लोग इसका मूल असहयोग आंदोलन की विफलता में खोजते हैं वे ऐतिहासिक भ्रम के शिकार हैं। यदि ये मान लिया भी जाए कि आंदोलन की असफलता में ही निराशा और वेदना को जन्म दिया, तो पहले इसकी व्यंजना मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी और बालकृष्ण शर्मा नवीन की रचनाओं में मिलनी चाहिए थी, क्योंकि ये कवि इस आंदोलन का एक हिस्सा रहे हैं। जाहिर है कि इनके काव्य में उल्लास और उत्साह का स्वर है। ऐसी स्थिति में यही कहा जा सकता है कि छायावादी वेदना, निराशा और अवसाद भावना का इतिहास और भूगोल दोनों ही व्यक्तिगत संबंधों की भूमिका पर लिखा गया है। महादेव वर्मा के काव्य में वेदना और नैराश्य का और साथ ही अवसाद भावना का संदर्भ बहुत अधिक देखा गया है। ये बात अलग है कि निराशा की इस व्यक्तिकता में समष्टि की वेदना भी आकर मिल गई है, किंतु उसकी शैली फिर भी व्यक्ति की बनी रही। व्यक्तिक शैली के रूप में जो निराशा और वेदना का चित्रण महादेवी वर्मा ने किया है वैसा अन्य किसी कवि के काव्य में देखने को नहीं मिलता। अगली विशेषता के रूप में रहस्यात्मकता। छायावाद के संदर्भ में रहस्यवाद की चर्चा भी की जाती रही है। अनेक आलोचकों की कलम से बार बार यही लिखा जा, लिखा गया है कि छायावाद रहस्य भावना से अनुप्राणित है। यहाँ स्मरणीय तथ्य यह है कि छायावाद कभी भी वैसा रहस्यवादी काव्य नहीं बन पाया जैसा कि मध्यकालीन कबीर आदि संतों का काव्य था।
छायावादियों में एक भी ऐसा नहीं जो परोक्ष सत्ता से एकाकार होने के लिए उद्यत और लालायित हुआ हो। उसमें रहस्यवाद नहीं, रहस्याभास की सी स्थिति है। प्रकृति में उसको एक रहस्य कहीं न कहीं ज़रूर दिखाई देता है कि निश्चित समय पर रात होना, निश्चित समय पर दिन का उगना, समय पर बरसात आना, गर्मी, सर्दी, आखिर इस पूरी सत्ता को संचालित कौन कर रहा है? कोई तो शक्ति ऐसी होगी जो इस सत्ता को चला रही है। तो छायावाद में रहस्य की दृष्टि से भी इन कवियों ने इसे देखा है। कुल मिलाकर ये छायावादी काव्य अपने अंदर अनेक विशेषताएँ लिए हुए है। वेदना की अभिव्यक्ति इसमें देखी गई है और छायावाद की विशेषता प्रकृति चित्रण है। प्रकृति का जो वर्णन, प्रकृति का जितना सुकुमार और जितना सूक्ष्म वर्णन छायावाद में मिलता है, उतना अन्य कहीं दुर्लभ है। इसके साथ साथ मानवतावादी विचारधारा, प्रेम भावना, जिसके अंतर्गत प्रकृति प्रेम, नारी प्रेम, आध्यात्मिक प्रेम, मानव प्रेम आदि का वर्णन भी छायावादी काव्य में खूब देखा जा सकता है। धन्यवाद।